तो जैसे कि आप देख सकते हैं माज बनाने वाले हैं ग्रीन चटनी जो बिल्कुल नवेद्यम स्टाइल किये हैं एंड हम उसको बहुत मिक्स कर रहे थे तो हमने सुचा घर पर ही बनाते हैं और यह बहुत डिलिश्यस बनी है और यह डोसा उत्पम इडली सांबर हर किसी के साथ चल जा सकती है तो चलिए देखते हैं कि आखिर बनती कैसे हैं यह मैंने एक मिक्सिका जार ले लिए उसमें मैंने आदा नारियल डाल लिए काटके अब मैं इसमें रोप पीनट्स डालूंगे जो मैंने भून लिए और उनका छिलका उतार लिए प्रोस्ट कर लिए मैंने इनको चार हरी मिर्च चार लसुन की फांके एक चमचीनी थोड़ा सा नमक यह मैंने इसमें भूलावा जीरा पाउडर डाल दिया है थोड़ा सा और ये मैंने धनिया और पुदीना दोनों गरम पानी में भिगो लिया था ताक कि वी एकदम साफ हो जाए अब मैं इसमें आदा निम्बूनी चोड़के इसमें एक कटोरी धहीं आड़ करूंगे और अब मैं इसको मिक्सी में पीस लूँगी तो आप देख सकते हैं मिक्सी में पीसने के बाद तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी आड़ कर रहूँ क्योंकि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी हार्ड है अब आप देख सकते हैं मैंने इसको दुबारा पीस लिया है और यह एकदम स्मूध और बिलोकुल पॉफेट कंसिस्टेंसी जैसी बन गई है अब हम इसमें तड़का लगाने की तियारी करेंगे तो तड़का लगाने के लिए मैंने एक पैन ले लिया है उसको गरम कर लिया है उसमें मैं एक चमच तेल डाल दूँगी थोड़ी सी राई या सरसो के दाने और जब तक यह अच्छे से भूनने जाते हैं मैं इनको थोड़ी देर इसी में ओल में रहने दूँगे आप राई है सरसो कुछ भी यूज़ कर सकते हैं जो आपके घर पर अवेलिबल दो लाल मिर्च यह मैंने थोड़ा सा कड़ी पत्ता और मैंने गैस बिल्कुल ओफ कर दिया अब मैं इसमें जो मैंने चटनी बनाई थी वो एड़ कर दूँगे और इसको अच्छा से मिक्स कर दूँगे अब मैं सारी जटनी इसमें आड़ कर दूँगे याद रखे कि गैस बंद है तरका भूने के बाद हमने गैस आफ कर दिया और हम इसमें चटनी मिला रहे हैं तो अब हमारी यह रेड़ी है और हम इसको बाउल में निकाल लेंगे त थोड़ा सा उपर से कड़ी पता और डाल दिये क्योंकि कड़ी पता साउथ इंडियन जटनी में बहुत टीस्टी लगता है तुब यह जस्ट लवेंगे एट और आम शूर देट यू विल अलसे एट आप इसको डोसा सामबर सबके साथ खाई और एंजोई कीजिए तो थैं थैंक यू